है एक बार फिर आपका स्वागत अपने इस नई वीडियो में आज की स्वीडियो में अपने ड्रेंग स्टार्ट करेंगे ए5 शाइस के वेपर से निडेबल एरिजर ले रहा हूं और कोटन बर्ट लेंगे अपन ज्यादा ब्लेंडिंग के लिए उसके बाद में अपन पैंसल से यूज करेंगे केमलेन की हाड़ सॉफ्ट एंड मीडियम और यहां पर अपन यूज करेंगे इस टैन भी और ट्वल भी पैंसल्स भी इसी के साथ में अपने यूज करने वाले ब्रॉसिज दो जो मैं यूज वेली यूज करता हूं और चार्कॉल पाउडर जो मैंने चार वीडियो की रेफेरेंस फॉटू में अभी दीखाता हूं आपको स्वाइसित फोटो नभी बना जा रहे हैं इसी वीडियो में और काफी जादा डिटार्वेरेंग पर गहाएं तो मैं चाहता हूं पायमेंग्स करेंबन एस वीडियो को स्टार्ट करब करतें तो लेटम मैं बिना ग्रीदेंस के आउटलाइन बना चाहूंगा यह मेरी फर्स्टाइम है तो देखे है तो लेट स्टाइट इस आउटलाइन का ओवर्वी बना दिये तो यह हो गए कंप्लेट तो अभी अपन इसके जो बालों की शेडिंग है वो स्टाट करते हैं मैं पहले इसको डाइट पैंसल से बनाऊंगा सारे बाल्स और फेर अपन डाग डाग करते इसको पूरा कॉपलेट करेंगे तो आप देखो आगे मैं कैसे करता हूं है अब थोड़ा इसको फाष्ट करतेंगे ऑस्टा थोडर नियर बन्ने डाधक इसको फोड़ा से घ्लेसी तौट कर थोड़ा से क्लीक लिए जिसए जो यो जो जो लेक रलवार्ट तो इसके बाद में अभी में डार्क पंसल से अभी इसको तोड़ा सब जैसे डार्क बाल हैं जान सहां से डार्क हैं बाल तो वहां से डार्क एडियाज बिनाएंगे और वीडियो बनाएंगे है यह जो हाइलैट्स हैं में इस ऐरे रहा हूं इसको नुड़िय बली रियाजर कहते हैं तो यह क्लेर टाइप में तो इसका बैनेफिट यह कि एम इसको जो पतली बतली लाइंस है हैर्स के उनमें यूश कर सकते हैं और अगे ऑनक्षड़ते हैं तो अब हैस्त अबने कभेट हो गए और अब अपन फोर हैड की सेडिंग करेंगे दिए अपन सेडिंग करते दाएंगे इसको ज्यादा से ज्यादा डाक बनाया है तो उसके कोडिंग अच्छा लगेगा जिससे बागी अभी आगे कंटीनु करते हैं इसमें मैं उनली ब्रस और चार कोडर यूज़ कर रहा हूं तो आपको भी यह यूज़ करना है क्योंकि इससे काफ़ अच्छी सेडिंग दे जात काफ़ों करते हैं वीडियो करने वीडियो आगे अब इसकिन टॉन तो हो गए अपना और अब आइस के साथ स्टार्ट करेंगे तो आइस से स्टार्ट करता हूं मैं बाकि यहां पर आइस में में मिडल में अपनी जो सबसे डार्क एस पैंसल यानिकी चार्कुल की जो सॉफ्ट पैंसल है उसका यूज़ करूंगा बाकि आइस तो अब यहां पर चार्कुल पावडर का यूज़ करके चार्कुल पैंसल यूज़ कर रहा हूं आपर सॉफ्ट वाली तो इसके एकोडिंग जो रिजर्स आते हैं वो काफ़ एच्छा आते हैं तो अभी तो कंट्विए करते हैं वीडियो का गे स्वेल अट्स को कि मैं डायरेक्ट वैसे भी जो रेफ्रेंस फोटो में जैसे सेटिंग है मैं वैसे ही कर रहा हूं कुछ एडिसनल मैंने कुछ भी एट नहीं कर रहा हूं कि मेरे जब से कुछ भी संसे क्लिए रेफ्रेंस फोटो है मेरे पास तो इसमें मैं देख सकता है बाकि जflowing मैं कर रहा हूं यह सब रेफ्रेंस जो टोर्ट कर रहा हूं तो लीए वाली बात नहीं है लिए नोर्मल सी बात है मैं रेफ्रेंस फोटो के अकोडिंग ही करूँगा तो चली कंटिनुए अब बस अपनी जो फाइनल टेश है सर्ट की शेडिंग देनी है तो रिगोथ जो मैंने सीदी ब्रस से दे लिए और वीडियो यहां पर खितम मिलते हैं नेक्स वीडियो में नए कंटेंड के साथ झाल